बैंक का क्या है, उनका इनकम उनका और बैड लोन पब्लिक का। ठीक ऐसा ही हुआ anil ambani के केस में, जहां nclt ने 49,000 करोड़ का लोन, वो भी 53 बैंक का, निपटाया सिर्फ 455 करोड़ में, यानी लोन अमाउंट का खाली 0.92%। है ना इंटरेस्टिंग। मजाल है किसी आम नागरिक के 1000 रुपए भी बकाया बैंक वाले छोड़ दें। किसी का लोन माफ हुआ तो कमेंट में मुझे बता दीजिएगा, मुझे तो नहीं लगता है। और यही रीजन है कि अमीर अमीर हो रहा है और गरीब गरीब। तो आज की वीडियो में बात करेंगे कि कैसे आपके और हमारे जैसे लोगों के पैसे बैंक यूं ही उड़ा देता है और फिर हम लोगों से ही हाई इंटरेस्ट के जरिए उसकी भरपाई होती है। और सिर्फ यही नहीं, और भी बड़े-बड़े केस जो हम बताएंगे जहां पर निपटाया गया है। ऐसा ही मामला, लोन था बहुत बड़ा बट पेमेंट हुआ बहुत ही इत्तू सा। अब जरा सोचिए ये सब कैसे माफ हो जाता है, इतना बड़ा लोन अमाउंट, और ये लोग पकड़े क्यों नहीं जाते? कौन कर देता है लोन माफ और इसका आपके ऊपर, हमारे ऊपर कैसे इंपैक्ट आता है, पूरे डिटेल में जानेंगे। वीडियो का लास्ट मिस मत कीजिएगा। कौन-कौन ऐसे धन्ना सेठ हैं जिनका लोन माफ हुआ है वो बताऊंगा। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक बार टॉप पीएसयू लेंडर्स का डेटा देखते हैं, आंखें खुली रह जाएंगी। लेकिन उससे पहले पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और ज्वाइन बटन से आप 799 का प्लान ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर हर वीक एक वीडियो और डेली मार्केट अपडेट्स आपको मिलते हैं जो आपकी लर्निंग को इम्प्रूव करते हैं। तो यहाँ पर ये है भैया पीएसयू बैंक का डेटा। अब इस डेटा को देखिए, हमने 2019 से शुरू किया और 2024 तक एक लेकर आए हैं, ठीक है। अब इसमें ये सारे फिगर करोड़ में हैं, ठीक है। अब ये डेटा क्या बता रहा है कि ये लोन राइट ऑफ हुए हैं, यानी लोन माफ हुए। अब करोड़ का फिगर है तो आप ये देखो 10, एक रफली रफली पकड़ के चले तो बैंक ऑफ बड़ौदा ने 10,000 करोड़ लोन माफ कर दिया, बैंक ऑफ इंडिया ने 9,700 crore, central bank of India ने 10,000 करोड़, इंडियन बैंक ने 8,700 करोड़, इंडियन ओवरसीज ने 7,200 करोड़। मुफ्त का माल है, मतलब इनका माल है, ये माफ किए जा रहे हैं। ऐसा ही लग रहा है ना। पंजाब नेशनल बैंक 16,000 करोड़, SBI 8,000 crore, UCO 1,900 crore, union bank of India 18,000 crore. Total कितना हुआ? 92,000 करोड़। अब गौर करिए जो इंपॉर्टेंट डेटा है 2019 से 2024, अगर आप ये देखो तो भले ही ये डेटा मोटा-मोटा ऐसा नहीं है कि इतने सालों से हुआ हो तो इसमें कोई बड़ी वाली गिरावट हो, कुछ नहीं, मोटा-मोटा फ्लैट है, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे, यानी साल दर साल कथा तो उतनी ही है और वही कथा लगातार चल रही। अब राइट ऑफ का मतलब है कि बैंक अपने बैलेंस शीट से ये लोन अमाउंट हटा देता है क्योंकि इसकी रिकवरी की संभावना कम होती है और ये खुद से माफ नहीं होता। nclt बाबू हैं, नेशनल कंपनी लॉ ट्रिब्यूनल के अंदर होता है। अब होता क्या है जानते हैं।
ये है अमीरों के मसीहा। जी हाँ, ये बोलता है ए अमीर तू लोन ले, मैं देख लूंगा उसको चुकाना है कि नहीं, बिंदास। और यही है सिंपल मीनिंग nclt का डेटा से तो ये लगता है। इसके बारे में भी वीडियो में बात करेंगे। मेरी बात का भरोसा तो आपको हो नहीं रहा होगा, तो एक डेटा और देख लेते हैं जो कि बताता है टॉप 50 डिफॉल्टर कौन है। अब ये टॉप 50 डिफॉल्टर लाए हैं और ये लिस्ट को हमने जूम कर दिया है। गीतांजलि जेम्स से शुरू करते हुए ये लंबी लिस्ट है, वीडियो को थोड़ा सा आप पॉज कर लीजिएगा और मैं धीरे-धीरे आप स्क्रॉल करके देखिएगा। तो ये सारे वो दिग्गज नाम हैं जिनकी कहानी में योगदान पूरा है। ये किंगफिशर बाबू हो गए, लंदन उड़ गए, और ये गीतांजलि जेम्स कौन है उनका नाम आप सब जानते होंगे, कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो अब आते हैं असली मुद्दे पर। मुद्दा ये नहीं है कि लोगों का लोन माफ़ हो जाता है, मुद्दा ये है कि क्यों एक आम आदमी का लोन माफ़ नहीं होता। आप अगर एक लोन ना चुका पाएँ तो कैसे बैंक वाले एजेंट आपको हरास करते हैं। अब तो लोन रिकवरी कॉल सेंटर बन गए हैं जिनको हायर किया जाता है बस रिकवरी के लिए। इनके एजेंट दिन रात आपको ही नहीं आपके बॉस, रिश्तेदार, दोस्तों को भी पता लगाकर पैसे मांगते हैं। कितने ही केसेस ऐसे हैं जिसमें लोग आत्महत्या करने को मजबूर हो जाते हैं, पर लोन रिकवरी का बिजनेस मॉडल बढ़ता ही जा रहा है। जहां आम आदमी को लोन रिकवरी के लिए इस कदर परेशान किया जा रहा है, वहीं अमीरों के लिए एक अलग सुविधा है जो आप डेटा से देखें, उनके लिए ऑफर है। वो ऑफर सबसे इंटरेस्टिंग है nclt। जब किसी बैंक और कॉर्पोरेट के बीच लोन को लेकर ज़्यादा कहासुनी हो जाए तो उनका मैटर यही रिजॉल्व करते हैं। क्या आपका लोन बहुत बढ़ गया है? क्या आप अपनी लंदन प्रॉपर्टीज को नहीं बेचना चाहते हैं? हजारों एम्प्लॉय निकाल दिए हैं, फिर भी बात नहीं बनी, नए लोन भी नहीं मिल पा रहे हैं, तो सॉल्यूशन है nclt। आपको मिलेगी एक नई पहचान। बैंक करेंगे आपको लोन माफ और हम आपको बेस्ट चीपेस्ट ऑफर दिलाएंगे। 40% डिस्काउंट चलेगा नहीं, 50%, अरे चलो 60, अरे चलो 80 दे देते हैं, 95 में डील डन करो। तो एक तरीके से मान लिया कि nclt लोन माफ करवा देती है, लेकिन इसकी भरपाई आम जनता से क्यों? अब आप सोचेंगे कैसे बैंक आखिर पैसे कैसे कमाता है? सस्ते रेट पर आपसे और हमसे डिपॉजिट लेना और इसी डिपॉजिट को हायर इंटरेस्ट पर लेंड करना, लेकिन कॉर्पोरेट को नहीं, हमको। बैंक डिपॉजिट पर इंटरेस्ट रेट घटा देते हैं और लोन जैसे education, home loan, car loan पर इंटरेस्ट रेट बढ़ा देते हैं। आम आदमी की जनसंख्या बहुत ज़्यादा है, इसलिए हर एक इंसान से छोटा-छोटा अमाउंट चार्ज करते हैं ये लोग, लोन की भरपाई कर लेते हैं। इसके अलावा ट्रांजैक्शन पर अकाउंट हैंडलिंग चार्ज बढ़ा देते हैं। आपको लग रहा होगा ना कि ये चार्जेस बढ़ा के कितना ही कमा लेंगे, इसका आपको अंदाजा आपके रियल लाइफ केस से पता चलेगा। जब लोन अमाउंट देखेंगे कि कितना बड़ा लोन अमाउंट माफ हुआ है, तब आपके होश उड़ेंगे, तब पता चलेगा ये छोटा-छोटा बहुत बड़ा है इनके लिए। दैट्स द बिग रीज़न ये चार्ज बढ़ाते हैं। अब वहाँ पे एक और केस बताता हूँ, DHFL का। इसकी शुरुआत 2019 में फ्रॉड और फाइनेंशियल मैनेजमेंट के एलिगेशन से हुई थी। इसके बाद RBI ने इस केस को कहाँ भेजा? nclt को भेजा। 2021 में पीरामल ग्रुप ने 37,250 करोड़ का ऑफर दिया और nclt ने इसे अप्रूव कर दिया। DHFL को टोटल सतासी हजार बेरासी करोड़ का कर्जा था, ठीक है। इसका मतलब लेंडर्स ने कितना हेयर कट मिल लिया? 57% का। ये भी एक मिसाल है कि भैया कैसे राइट ऑफ हो रहे हैं, 50% डिस्काउंट। तीसरा, वीडियोकॉन इंडस्ट्री का सबसे बड़ा केस, इसमें लेंडर्स को 96% का हेयर कट मिला। Vedanta group twin star technology ने 2962 करोड़ का ऑफर दिया, जबकि कर्जा 62,000 करोड़ का था। ये अब तक का सबसे बड़ा हेयर कट है, जहां क्रेडिटर्स ने लगभग 96% लॉस बियर किया। ये एग्जाम्पल दिखाता है कि कैसे बड़े बिजनेस के लिए इतना बड़ा रिलीफ अवेलेबल है। केस 4, भूषण स्टील का केस। टाटा स्टील ने 35,200 करोड़ का ऑफर दिया था, जबकि कर्जा 56,051 करोड़ का था। ये रेजोल्यूशन 10 महीने में कंप्लीट हुआ और टाटा स्टील के बीड को nclt ने अप्रूव किया। 63% रिकवरी मिली। तो अगेन यहाँ पर हेयर कट है। तो ये केस स्पीड और रिकवरी दोनों के लिए बेंचमार्क बन गया। तो अब बात करते हैं इसको रोकने के लिए क्या किया जाना चाहिए। लेकिन उससे पहले आप ये बहुत अच्छे तरीके से समझ गए होंगे कि nclt मोहब्बत करती है अमीरों से और बहुत अच्छा हेयर कट देती है। अब ये हेयर कट नहीं, वो हेयर कट जिसका अल्टीमेट असर हमारे पॉकेट के कट पे पड़ता है और अल्टीमेट वो पैसे हमसे लिए जाते हैं। तो अब इसको रोकने के लिए क्या किया जाना चाहिए उस पे आएंगे, बट आप मुझे कमेंट में अभी बताएं, इतना वीडियो आपने सुना, अभी तक आपके रोंगटे खड़े हुए या नहीं, या आपको लगा कि सही में इतने सालों में जो हम लोग बहुत सारे लॉ की बात करते हैं वहाँ पे ये लॉ तो सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, आना चाहिए, क्योंकि ये बहुत बड़ा पैसा है जो जा रहा है, जो आपने यहाँ पर तो देख ही लिया। तो अब इसको रोकने के लिए क्या किया जाना चाहिए? तो बैंक को चाहिए कि वो ऑन गोइंग रिकवरी प्रोसीडिंग को जुडिशियल फॉर्म के थ्रू हैंडल करते हुए कंप्रोमाइज सेटलमेंट नेगोशिएट करे। सेटलमेंट्स को रेलेवेंट जुडिशियल अथॉरिटी से कंसेंट लेना जरूरी है। इससे इंश्योर होता है कि प्रोसेस ट्रांसपेरेंट और लीगल स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग हो। दूसरा, एनपीए की रिकवरी बहुत ज़रूरी है क्योंकि ये डिपॉजिटर्स और स्टेक होल्डर के इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करता है। कंप्रोमाइज सेटलमेंट को मैक्सिमम रिकवरी और मिनिमम एक्सपेंस के साथ फास्टर रेजोल्यूशन पे फोकस करना चाहिए। तीसरा, पब्लिक सेक्टर बैंक को कंप्रोमाइज सेटलमेंट के दौरान टैक्स पेइंग पब्लिक के इंटरेस्ट को बोरोवर्स के इंटरेस्ट से ज़्यादा इंपॉर्टेंस देनी चाहिए। ये इंश्योर करता है कि पब्लिक रिसोर्सेज इफिशियंटली यूटिलाइज हो रहे हैं और टैक्स पेयर का पैसा मिसयूज नहीं हो रहा है, क्योंकि कहीं ना कहीं हम लोग जो टैक्स भर रहे हैं उन सब के आधार पर सारा सेटअप हो रहा है। तो सरकार का एक सबसे बड़ी कोशिश होनी चाहिए, क्योंकि इतने पढ़े लिखे लोग बैठे हैं, इतने दिग्गज ज्ञानी लोग बैठे हैं, हर चीज़ का रूल होता है। तो जब ये इतने सालों से चल रहा है, क्योंकि डेटा तो हमने आपको यहाँ पर 2019 से दिखाया, बट ये क्या 2019, आप जितना पुराना जाओगे, चाहे 2000 में चले जाओ, 2004 में चले जाओ, 2005 में, आप यही गति पाओगे। तो ये जब गति पाओगे तो भैया कोई भी पार्टी आई, किसी ने भी रूल क्यों नहीं बनाया, तो यानी कहीं ना कहीं वो लूप होल है हेयर कट का, उसको देने को बैठी nclt। तो प्लीज मेरी रिक्वेस्ट रहेगी कि ये बंद हो। आप लोग इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें जिससे सबको पता चल सके चल क्या रहा है। तो ऐसे ही टॉपिक उठाते रहेंगे, बस आप फॉलो करते रहिए। Thank you so much.